हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो कल है IIT BHU में physical verification day for दो स्टूडेंट्स जो फर्स्ट ईयर में एडमिशन लेने वाले हैं बीटेक और आईडीडी में। तो होप सो आप सभी का फिज़िकल वेरिफिकेशन से पहले बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन हो चुका होगा और आपको हॉस्टल एलोकेट हो चुके होंगे। तो फिज़िकल वेरिफिकेशन के लिए मैं कुछ इसमें इम्पोर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ कल के लिए। तो सबसे पहले मैं बताने वाला हूँ रिगार्डिंग टाइमिंग। अभी IIT BHU ने लास्ट ईयर जब बीटेक और आईडीडी के स्टूडेंट का फिज़िकल वेरिफिकेशन करवाया था तो तब भी ये टाइमिंग रखी थी 8:30 टू 1:30। इसका ये मतलब नहीं होता कि आप एग्जैक्टली 8:30 पर पहुंच जाएं और जो आपकी फ़िज़िकल वेरिफिकेशन है वो 1:30 तक चलेगी, ऐसा नहीं होता। It's just a five minute game, five to ten minutes में एक पर्सन का फ़िज़िकल वेरिफिकेशन बहुत ईजिली हो जाता है। तो इसका ये मतलब नहीं है कि कल आप 8:30 पर डायरेक्टली फ़िज़िकल वेरिफिकेशन सेंटर पर पहुंच जाएं। आप अपनी नींद पूरी कीजिए, अच्छे से ब्रेकफास्ट कीजिए, नियर अबाउट 10 टू 11 के बीच आइए, उस समय कम भीड़ होती है। भीड़ के सेंस में मैं क्यों कहूँगा कि बहुत सारे अभी जो स्टूडेंट हैं वो मेरे चैनल से जुड़े नहीं हुए हैं, तो वो कल क्या करेंगे, उनके पेरेंट्स और स्टूडेंट मॉर्निंग में 8:30 पर पहुंच जाएंगे। 8:30 पर पहुंचेंगे, then they have to wait a long, क्योंकि फैकल्टी थोड़ा धीरे आएगी और डॉक्यूमेंट्स भी धीरे धीरे आते रहेंगे। तो धीरे धीरे वो नियर अबाउट नाइन, नाइन फिफ्टीन के आसपास प्रॉपरली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन स्टार्ट होगी, ठीक। तो अगर वहाँ पे भीड़ बैठी होती है एक रूम में, तो उस रूम में फिर वो धीरे धीरे करके एक एक को बुलाएंगे, तो इसमें आपको लॉन्ग वेट भी करना पड़ सकता है कई बार। तो बेस्ट ये है कि आराम से आप अपना ब्रेकफास्ट करके आएँ, 10 से 11 बजे के बीच में आएँ या 11 बजे भी आएँ। साढ़े ग्यारह आएंगे तो इंस्टेंट आप आएंगे, मोस्टली भीड़ निकल चुकी होती है साढ़े ग्यारह बजे तक। साढ़े ग्यारह बजे आएंगे तो जैसे ही आप एंटर करेंगे आपकी फ़िज़िकल वेरिफिकेशन होगी। तो आराम से आएँ और अपना फ़िज़िकल वेरिफिकेशन करवाएं। और रिगार्डिंग डॉक्यूमेंटेशन के बारे में ज़्यादा आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट मिस भी हो जाता है तो वो आपसे अंडरटेकिंग फॉर्म भरवा लेते हैं। लेकिन अगर आपके पास इन केस अभी तक अंडरटेकिंग फॉर्म नहीं है तो वहाँ पर जो आपका फ़िज़िकल वेरिफिकेशन कर रहे होते हैं उनके पास एक अंडरटेकिंग फॉर्म होता है, वो ज़रूर आपको देंगे। कई बार ख़त्म हो जाता है कोई डॉक्यूमेंट तो उसकी फ़ोटोस्टेट की ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए आपके पास कोई डॉक्यूमेंट है तो उसकी फ़ोटोस्टेट की ज़रूरत पड़ती है, तो फ़ोटोस्टेट करवाने के लिए मोस्टली लोग बहुत दूर तक चले जाते हैं दुकान ढूंढने के लिए, शॉप ढूंढने के लिए। तो इस केस में क्या कर सकते हैं, वो वहीं बैठे हुए फैकल्टी से पूछ सकते हैं कि सर मेरी हेल्प कर दीजिए, मैं कहाँ ये फ़ोटोस्टेट करवाऊँ। तो वो आपको डिपार्टमेंट का रास्ता बता देंगे और डिपार्टमेंट के ऑफिस में जाकर आप आराम से फ़ोटोस्टेट भी ले सकते हो।
तो ये हुआ रिगार्डिंग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और टाइमिंग। तो बस मेरे कहने का मतलब था, कल आप आराम से अपना ब्रेकफास्ट करके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाइए। तो गाइज़ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक it, अपने जूनियर्स के साथ जो आईआईटी में आना चाहते हैं इन फ्यूचर उनके साथ ये शेयर कीजिए। So thank you for watching this video.